Hello everyone, welcome to our channel physical education with me. आज हम पढ़ेंगे सेकंड लॉ न्यूटन का एंड थर्ड। सेकंड लॉ कौन सा है? LAW OF ACCELERATION and third law है LAW OF ACTION AND REACTION. इससे पहले हम फर्स्ट लॉ कर चुके हैं, LAW OF INERTIA. जो भी हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। LAW OF ACCELRATION ये क्या है? LAW OF ACCELRATION के अंदर हम क्या पढ़ेंगे? Interrelation among force, mass and acceleration. इसके अंदर किस किस के बीच में रिलेशन है? फोर्स, मास एंड एक्सेलरेशन। कि अगर फोर्स अप्लाई होगी, ठीक है, तो उसकी एक्सेलरेशन कितनी होगी, और अगर वो एक्सेलरेशन में ही है ऑलरेडी, मतलब स्पीड में है, तो अगर फोर्स कितनी अप्लाई होगी उसको रोकने के लिए। तो एक्सेलरेशन क्या होती है? Measurement how quickly an object is changing speed, कितनी क्विकली कोई भी ऑब्जेक्ट अपनी स्पीड को चेंज करता है। The second law state that the acceleration of an object is depend upon two variable. जो एक्सेलरेशन है वो डिपेंड करती है टू वेरिएबल पे, फर्स्ट फोर्स, सेकंड है मास। जो फोर्स है कितनी अप्लाई होगी ऑब्जेक्ट पे, वो क्या है? डायरेक्ट प्रोपोर्शनेट है एक्सेलरेशन की, और मास है वो क्या है? Inverse proportionate. देखिए अगर मास ज़्यादा होगा तो फोर्स भी क्या चाहिए? ज़्यादा। अगर मास कम है तो फोर्स भी क्या चाहिए? कम चाहिए। देखिए यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे हमारे पास दो बॉल हैं, एक हार्ड बॉल है और एक लाइट वेट। ये heavy weight and football light weight, दोनों पे सेम फोर्स अप्लाई हुई। जो हैवी वेट बॉल थी वो गई यहाँ तक, मतलब कम डिस्टेंस। फॉर एग्जांपल यहाँ पे ले लो टेन सेंटीमीटर एग्जाम्पल के लिए। फुटबॉल गई यहाँ से यहाँ तक गई, मतलब फिफ्टी सेंटीमीटर, ठीक है। तो क्या है कि जो जब मास ज़्यादा होता है तो फोर्स ज़्यादा चाहिए होती है अगर उसको दूर भेजना है, और जब मास कम होता है, मतलब लाइट वेट की होती है, तो वहाँ पे हमारी कम फोर्स यूज होती है। यहाँ पे नीचे एक और बार देखिए, फोर्स अप्लाई हो रही है कैसी? कम, फुटबॉल पे, ठीक है, तो एक्सेलरेशन क्या होगी? कम ही होगी, ज़्यादा दूर नहीं जाएगी। अगर फोर्स ज़्यादा अप्लाई करेंगे तो एक्सेलरेशन भी क्या होगी? ज़्यादा होगी, ये ज़्यादा दूर जाएगी, ठीक है। अब देखते हैं स्पोर्ट्स के अंदर कैसे एप्लीकेबल है। हमने देख लिया किस किस का रिलेशन, फोर्स का, मास का एंड एक्सेलरेशन का। अब देखें, फर्स्ट देखिए बेसबॉल, सबको पता है बेसबॉल क्या होती है, ठीक है। बेसबॉल की बॉल होती है क्या? हैवी बॉल होती है थोड़ी सी। Player hit the ball hard to throw it far away, मतलब प्लेयर को हिट कर, अगर इसको दूर भेजना है ना तो बहुत फोर्स के साथ हिट करना पड़ेगा बॉल को, क्योंकि ये थोड़ी हैवी होती है, ठीक है, इसका थोड़ा मास ज़्यादा होता है, तो इसको क्या करना पड़ेगा, हार्डली हिट करना पड़ेगा ताकि बॉल दूर जाए, ठीक है। सेकंड पिक्चर देखिए, अब इसके अंदर क्या दिखाई दे रहा है, हाई जंप का प्लेयर है जो क्या मैट के ऊपर आया है, ठीक है। हम हाई जंप करते हैं, हाई जंप लगा लिए पोल वाल्ट, ठीक है, यहाँ पे मैट होता है, तो यहाँ से आता है प्लेयर ऊपर से और यहाँ पे आके गिरता है। अब यहाँ पे क्या बात है, ये क्यों ऐड किया गया है कि जब प्लेयर ऊपर से आता है उसकी एक्सेलरेशन मतलब स्पीड होती है एक, ठीक है, स्पीड होती है। अब उस स्पीड को रोकने के लिए कुछ फोर्स चाहिए, चाहिए ना, स्पीड को रोकने के लिए फोर्स चाहिए। तो ये मैट होता है, सॉफ्ट होता है। अब अगर एक चीज स्पीड से आ रही है, आ रही है, अगर उसको एकदम से रोकेंगे ना तो उस पर बहुत ज़्यादा फोर्स यूज होगी, लेकिन अगर उसको धीरे धीरे यहाँ से आई, धीरे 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 रोका तो वहाँ पे फोर्स कम यूज होगी। सेम सिचुएशन के अंदर यही है कि जब हाई जंप का प्लेयर मैट के ऊपर गिरता है, मैट बहुत सॉफ्ट होता है, तो क्या करता है, स्पंजी होता है, तो जैसे गिरता है वो नीचे जाता है, देन उसके बाद ऊपर आता है। पहले नीचे जाता है, पहले वो नीचे जाता है, फिर उसके बाद वो ऊपर आता है, ठीक है। तो इसके अंदर क्या है कि फोर्स कम यूज होगी, कब, जब ये स्पंजी होगा, उसको रुकने का थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक है, क्योंकि एक्सेलरेशन में के अंदर एकदम से स्पीड चेंज नहीं होगी, कुछ टाइम लगेगा, और वो कुछ टाइम कब मिल जाएगा, जैसे ही प्लेयर मैट पे गिरा और वो थोड़ा डाउन हुआ मैट, ठीक है, वो वहाँ पे उसकी जो स्पीड है, एक्सेलरेशन है, वो चेंज होगी और फिर वो मतलब अच्छे से रुक गया। अब बाय चांस यहाँ पे हार्ड सरफेस होता, हार्ड सरफेस होता, प्लेयर आता ऊपर से, ठीक है, इस पे गिर जाता, फोर्स ज़्यादा अप्लाई होती सेम रोकने के लिए और इंजरी भी बहुत ज़्यादा होती, ठीक है। तो यही कारण है कि जो हाई जंप के मैट वगैरह होते हैं, ये पोल वाल्ट के, ठीक है, इनके जो मैट होते हैं ये बहुत सॉफ्ट होते हैं, ताकि प्लेयर को अपनी वेलोसिटी चेंज करने का, बॉडी पोजीशन चेंज करने का, एक्सेलरेशन को कम करने का टाइम मिले, ठीक है। अब जो ये हार्ड मैट है ना, फॉर एग्जांपल यहाँ पे हंड्रेड न्यूटन की क्या है फोर्स लगती, लेकिन जो ये स्पंजी मैट है इस पे लगती है फाइव न्यूटन की एग्जाम्पल के लिए, ठीक है। ये फिजिक्स के फॉर्मूले लगा के निकल जाती है, ये हमें इतने फॉर्मूले के अंदर जाना नहीं है, हमें सिर्फ इतना पता होना चाहिए कि किसी बॉल का मास ज़्यादा है तो उसको हिट भी ज़्यादा फोर्स के साथ करना पड़ेगा ताकि वो दूर जाए। सेकंड थिंग इज, अगर किसी की एक्सेलरेशन मतलब स्पीड से आ रहा है तो उसको उसकी बॉडी चेंज करने का थोड़ा टाइम चाहिए ताकि वहाँ पे फोर्स है जो कम यूज हो।
नेक्स्ट देखिए स्मैश इन वॉली, वॉली के अंदर स्मैश करते हैं। यहाँ पे देखिए ये जितनी फास्ट वॉली को स्मैश करेगी उतनी ही एक्सेलरेशन से दूसरे के ग्राउंड में जाएगी, ठीक है। उसको मतलब उठा भी नहीं पाएँगे जो सामने वाले प्लेयर है, ओपोनेंट्स हैं, उनको उठा नहीं पाएँगे, इतनी स्पीड से बॉल जाएगी। अब वो डिपेंड करता है ये गर्ल कितनी इस पे फोर्स अप्लाई करती है, फिर उसके बाद इसकी एक्सेलरेशन बहुत ज़्यादा मिलेगी। सेकंड चीज़ देखिए क्रिकेट के ग्राउंड में, अब देखो बॉल आ रही है, आ रही है, आ रही है, आ रही है, इसको कैच करना है, इसने कैच किया, यहाँ पे इसने कैच कर लिया, लेकिन उसके बावजूद भी इसका हाथ क्या है, बॉल के साथ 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 पीछे तक गया। कारण, कारण वही है, बॉल किस में आ रही है, स्पीड में आ रही है, और इसको रुकने के लिए, इसको रुकने के लिए थोड़ा टाइम चाहिए, और इससे अगर इस तरीके से हम इसको रोकते हैं तो हमारी फोर्स कम यूज़ होती है, और बाय चांस हम बिल्कुल एक जगह पे ही रोक लेते हैं, बस यहाँ पे बॉल आई और हमने रोक ली, ऐसा नहीं होता। यहाँ पे इंजरी भी बहुत ज़्यादा हो सकती है, ठीक है, और यहाँ पे फोर्स भी बहुत ज़्यादा लगेगी, और क्या कहते हैं ना ही ये राइट पोजीशन है। तो बॉल आई, आई बॉल, यहाँ पे हमने कैच की, उसके बाद हमारा हाथ फिर यहाँ गया, फिर यहाँ गया, और यहाँ पे फिर एग्जैक्ट बॉल रुक गई। मतलब टाइम चाहिए उसको अपनी चेंज करने का, एक्सेलरेशन रोकने का, स्पीड कम करने का टाइम चाहिए। तो वो टाइम क्या है, ये यहाँ पे है, ठीक है। और यहाँ पे भी फोर्स कितनी लगेगी, कम लगेगी, लेस फोर्स के अंदर हम उसकी एक्सेलरेशन को कम कर सकते हैं। A cricket player will catching a ball moves his hand backward, backward आ रहे हैं ना ये। Initially the ball moving with a certain velocity s, ball क्या है, किसी एक वेलोसिटी से आ रही है, मतलब थोड़ी स्पीड में आ रही है। The player has to apply a retarding force to bring the ball at rest in his hand. तो उसकी बॉल को रोकने के लिए जो प्लेयर है वो अपनी फोर्स यूज करेगा, जिसकी वजह से बॉल उसके हाथ में रुकेगी, और उस बॉल की जो वेलोसिटी जीरो करने के लिए, मतलब उसको रोकने के लिए उसको थोड़ा टाइम चाहिए, एकदम से नहीं रोक सकते, तो वो हाथ को पीछे करता है, ठीक है। अब लास्ट है हमारा LAW OF REACTION. ये बहुत आसान है, इसको एक्शन रिएक्शन भी बोलते हैं। For every action there is an equal and opposite reaction. Yes, जब भी हम कोई भी एक्शन करते हैं उसका हमेशा इक्वल या तो इक्वल रहेगा या फिर उससे बिल्कुल अपोजिट रिएक्शन रहेगा। देखिए यहाँ पे देखिए, बॉल टप्पा, हमने टेनिस की बॉल ली, इसको नीचे मारा, इसका रिएक्शन क्या हुआ, ऊपर गई। बास्केट बॉल ली, हमने नीचे मारी, ठीक है, इसका रिएक्शन क्या हुआ, ऊपर गई। इट्स सेम चीज, टेनिस की बॉल का हमने एक्शन किया, नीचे मारी और बॉल कहाँ गई, अपोजिट रिएक्शन, ठीक है। या तो इक्वली रिएक्शन होगा या फिर अपोजिट रिएक्शन होगा।
ये सबसे आसान है। अब स्पोर्ट्स के अंदर कैसे अप्लाई है? Spring spring from a diving board, यहाँ पे देखिए डाइविंग बोर्ड है ये, ठीक है। डाइविंग यहाँ पे जब हम फ्लिक लेते हैं, जब हम फ्लिक लेते हैं उससे पहले हम इस बोर्ड को क्या करते हैं, नीचे पुश करते हैं, पुश। देखिए ये बोर्ड यहाँ था, इसको इसने पुश किया, तो इसको पुश करने के बाद ये बोर्ड क्या करेगा, इस पे एक्शन किया नीचे, और ये बोर्ड क्या करेगा, ये वापस जाएगा ऊपर, ठीक है। इसका रिएक्शन क्या होगा, ऊपर जाना, देन उसके बाद ये बैक फ्लिक। ऐसे ही swimmer push the water back backward, the water push the swimmer forward. Yes, देखिए यहाँ पे स्विमर है, ये पानी को क्या करता है, पीछे धकेलता है, पानी क्या करता है, पीछे जाने के बाद वापस आता है और इसको आगे पुश करता है। Take off long jump, long jump का टेक ऑफ लेते हैं हम, पूरी फोर्स से क्या करते हैं, जमीन पे, जमीन पे पुश लेते हैं, एक्शन करते हैं, एक्शन, ठीक है। और रिएक्शन क्या होता है, जमीन हमें वापस ऊपर पुश करती है। बोलते हैं ना कि जमीन की फोर्स लो, जमीन की फोर्स लो, ठीक है, तो वो फोर्स क्या होती है, रिएक्शन होता है। ऐसे ही running presses the ground backward direct in the foot, in his foot and ground pushing the forward direction. हम चलते हैं ना, वो भी इसी का रीजन है, ठीक है। हम जब चलते हैं तो जमीन को फोर्स करते हैं जब हम पैर उठाते हैं, ठीक है, जब पैर को रखते हैं नेक्स्ट पैर को दोबारा उठाते हैं तो वो जमीन से हम फोर्स लेते हैं। तो रनिंग पोजीशन में भी जब हम जमीन को बैकवर्ड डायरेक्शन में करते हैं तो वो हमें फॉरवर्ड डायरेक्शन में करती है। होप है आपको समझ आया होगा अच्छे से। हमने आज दो लॉ किए हैं, LAW OF ACCELRATION जिसको लॉ ऑफ मोमेंटम भी बोलते हैं, ठीक है, ये याद रखना। एंड सेकंड क्या है हमने, LAW OF REACTION या फिर law of action and reaction. तो चलिए अब देखते हैं कुछ questions. Newton second law of motion, बताइए न्यूटन का सेकंड लॉ ऑफ मोशन क्या है? Law of inertia, law of action and reaction, law of momentum या फिर acceleration, law gravitation, law of gravitation. Then next question, second question हमारा first law of motion. First law of motion को क्या बोलते हैं? Law of inertia, action and reaction, momentum या फिर ग्रेविटेशन, ठीक है। आप सबको पता ही है, अच्छे से कराए हैं तो राइट आंसर आप देना सभी। थर्ड है हमारा, सेम चीज है, थर्ड क्वेश्चन है, थर्ड लॉ ऑफ मोशन कौन सा होता है, ठीक है, तो आप ऑप्शन के according third law of motion बताएंगे। अब next question, according to the third law of motion to every action there is always, ठीक है, ये कंप्लीट करना है, ऑलवेज ऑप्शन है an equal and opposite reaction, a change momentum, unbalance reaction या फिर बैलेंस रिएक्शन। तो राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में मेंशन करना है। फिफ्थ क्वेश्चन है हमारा, the more force one exert on the downward bounce, the height bounce into the air, which law which law is the state being referred. मतलब इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग पूछा गया है कि अगर हम कुछ भी डाउनवर्ड करते हैं फोर्स अप्लाई और वो बाउंस होती है और हाइट करती है किसमें, एयर में, तो इसके अंदर कौन सा लॉ यूज हुआ है, first law of motion, second law, third law या फिर लॉ ट्रांसफर्स ऑफ मोमेंटम। हमारा लास्ट क्वेश्चन है, the acceleration of an object depend directly upon the net force. ठीक है, ये यहाँ पे बता दिया कि डायरेक्टली है नेट फोर्स के action upon the object and inversely upon the object. अब बताइए कि इनवर्स किसके है, वेट के है, मास के है, हाइट के है, डेंसिटी के है। मैंने आपको बहुत अच्छे से कराया सब कुछ, तो होप आशा करती हूँ कि आप सभी अपने राइट आंसर कमेंट बॉक्स में मेंशन करेंगे। अगर आपका वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना मत भूलिएगा, हाँ, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है। एंड वन मोर थिंग, अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा क्योंकि आपका फीडबैक हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप Telegram चैनल ज्वाइन कर लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको एमसीक्यू क्वेश्चन मिलते हैं डेली बेसिस पे, एंड जितनी भी पीडीएफ होती हैं यूट्यूब पे वो यहीं पे, सॉरी जितनी भी वीडियो होती है वो यहाँ पे पीडीएफ के रूप में आपको मिलेगी। आप हमें इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं और एफबी पेज पे भी हमें आप फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much. Learn together and start from now.